हालो फ्रेंड्स मैं हूं को और आप देख रहे हैं हमारा चैनल रावनी इन्फोटेक रेड्मी नोट 4 सकेंड फेज में लिस्टेट था और रेड्मी नोट 4 को MIUI का 11 का स्टेबल अपडेट सकेंड फेज में नहीं मिला था क्यूंकि उसका डेट 12 ओफ नवंबर था लेकिन अभी MIUI वर्जन 11.0.2.0 का अपडेट मिला है यह तो स्टेबल अपडेट यहां पर आपको अपडेटर में देखने को मिल तो रहा है लेकिन यह पार्चेल अपड अपडेट नहीं कर पाएंगे जिनके अपडेटर में सो हुआ है और वो उसी टाइम अपडेट कर लिए तो अच्छी बात है अगर आप आधे एक घंटे भी लेट रहेंगे तो आपके अपडेटर से यह अपडेट चला जाएगा और अगर आप मैनुवली भी अपडेट कर और बहुत लोग अगर ट्राइब भी किये तो उनका अपडेट जो है वो चला गया है तो टेन डेज के बाद आपको पार्सेल अपडेट इस टेवल की रूप में देखने को मिलेगा और उसी टाइम आप इसे मैनुवली भी अपडेट कर सकते हैं अभी अगर आप मैनुवल 0.2.0 की अपडेट में आपको देखने को मिल जाता है जो लोग MIUI 9 पर हैं वो लोगों के लिए कुछ नया लगेगा लेकिन जो लोग MIUI 10 पर हैं तो MIUI 10 के बीटा अपडेट में ही MIUI 11 के स्टेपल अपडेट की बहुत सारे फिचर्स दे दिये गया थे तो उनके लिए कुछ कुछ नया नहीं है कुछ आइकन नहीं दिये गया है कुछ इनिमेशन चेंज किया गया है और यहां पर काफी नीट एंड क्लीन MIUI 11 बनाया गया है सभी उजर्स के लिए तो जो लोग MIUI 11 अपडेट करने के लिए बहुत ही मतलब कि यहां पर कमेंट कर रहे हैं और बहुत ही रेडी हैं कि उनके फोन में बहुत जाता न्यू चेंजिस देखने को मिलेगा तो कुछ भी नया नहीं है यहां पर आपको नोट 4 से जाता उमीर नहीं रखने चाहिए क्योंकि आपको पता है कि इसमें आपको एंडोइट का अपडेट में नहीं मिला था तो सिर्फ एक MIUI 11 क का इस्टेवल अपडेट है और कुछ भी नहीं है मैं इसका रिवीव वीडियो बे लेकर आऊंगा कि आपको रिट्मी नोट 4 में क्या नया देखने को मिल जाता है तो जाता घबराने की बात नहीं है यह पार्सेल अपडेट है आपको इस्टेवल अपडेट 10 दिनों के बा